नमस्कार दोस्तों, मैं अनुराग कुमार आपका स्वागत करता हूं आपके अपने शो पाँच का पंच में। चलिए हम आगे बढ़ते हैं रोज की तरह। देखिए, कोशिश करना ना छोड़ें, गुच्छे की आखिरी चाबी भी ताला खोल सकती है। ठीक है दोस्तों, तो प्रयास हमेशा सतत करते रहना चाहिए। हो सकता है कि जो आप अंतिम प्रयास कर रहे हो वहीं पर आपको सफलता प्राप्त हो। चलिए आगे हम प्रश्नों की तरफ बढ़ते हैं। पहला प्रश्न, उपराष्ट्रपति श्री एम वेंकैया नायडू के कार्यकाल के तीसरे वर्ष का वृत्तांत प्रस्तुत करने वाली पुस्तक कनेक्टिंग कम्युनिकेटिंग चेंजिंग का विमोचन कौन करेगा? चार ऑप्शन आपके पास हैं, श्री नरेंद्र मोदी, श्री रामनाथ कोविंद, श्री अमित शाह या श्री राजनाथ सिंह। चलिए देखते हैं, इसका सही आंसर है श्री राजनाथ सिंह, जो रक्षा मंत्री हैं। ठीक है, श्री वेंकैया नायडू जैसा कि आप देख रहे हैं ये भारत के उपराष्ट्रपति हैं। ठीक है दोस्तों, और इसके इलेक्ट्रॉनिक वर्जन, इस बुक का इलेक्ट्रॉनिक जो वर्जन है यानी ई बुक है, उसका विमोचन सूचना एवं प्रसारण मंत्री श्री प्रकाश जावड़ेकर साहब करेंगे। कौन करेगा? प्रकाश जावड़ेकर साहब करेंगे। ठीक है, अब उपराष्ट्रपति अगर हम देखें तो भारतीय संविधान के आर्टिकल तिरसठ से लेकर तिहत्तर तक उपराष्ट्रपति का जिक्र है। उपराष्ट्रपति के कार्य, जो भी उनकी योग्यता, ये सब का जिक्र कहाँ से कहाँ तक है? तिरसठ तक, तिरसठ से लेकर तिहत्तर तक। ठीक है, चलिए अब हम अपने अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हमारा अगला प्रश्न, हाल में ही कर्नाटक के किस शहर में एक नए Railway संग्रहालय का उद्घाटन किया गया है? चार ऑप्शन है, बेंगलुरु, मैसूर, हुबली या मंगलुरु। अब देखते हैं हुबली। हुबली में ही एक नए रेल संग्रहालय का हाल में ही उद्घाटन किया गया है। ठीक है दोस्तों, इसे मालगुड़ी संग्रहालय भी कहा जाता है। अब अगर हम देखें कर्नाटक की बात देखें तो कर्नाटक की राजधानी क्या है? बेंगलुरु। भाषा कन्नड़ बोली जाती है। मुख्यमंत्री वी एस येदियुरप्पा है, राज्यपाल वजुभाई वाला है और गठन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में हुआ था। ठीक है दोस्तों, कर्नाटक जिसे पहले मैसूर राज्य के नाम से जाना जाता था, किस मैसूर राज्य के नाम से जाना जाता था, और 1973 में पुनः नामांकन करके इसका नाम रखा गया क्या? कर्नाटक। ठीक है दोस्तों, अब कर्नाटक में अगर हम जिलों की बात करें तो यहाँ पर 30 जिले हैं, विधानसभा की 224 सीटें हैं, विधान परिषद भी कर्नाटक में है जिसकी 75 सीटें हैं, लोकसभा की 28 सीटें हैं और राज्यसभा की 12 सीटें हैं। ठीक है दोस्तों, और कर्नाटक में ही भारत का सबसे ऊंचा जल प्रपात भी है। यहाँ शरावती नदी ऊंचाई से नीचे गिरती है। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना। चलिए अब हम देश के बाकी संग्रहालयों के बारे में जानते हैं। देखिए, सबसे पहले आप जैसा कि देख रहे हैं, नेशनल Railway म्यूजियम दिल्ली में है, जिसकी स्थापना 1970 में हुई थी। अगला, Joshi museum of miniature railway, ठीक है दोस्तों, ये पूना में स्थित है और ये पब्लिक के लिए उन्नीस सौ अट्ठानवे में खोला गया था। तीसरा, जैसा कि आप देख रहे हैं, हावड़ा Railway म्यूजियम कोलकाता में है, इसको 2006 में खोला गया था। चौथा, चेन्नई रेल म्यूजियम, ठीक है दोस्तों, इसको 2002 में खोला गया था। रेल म्यूजियम मैसूर, जैसा कि आप देख रहे हैं, इसको ये भी कर्नाटक में ही स्थित है, 1979 में खोला गया था, यानी अब कर्नाटक में दो रेल म्यूजियम है। ठीक है दोस्तों, याद रखना, एक कहाँ है, मैसूर में, और एक हुबली में। ठीक है, छठा देखिए मेट्रो म्यूजियम है जो न्यू दिल्ली में है और यह साउथ एशिया का पहला आधुनिक मेट्रो म्यूजियम है। ठीक है दोस्तों, इसको 2002 में खोला गया था। ठीक है दोस्तों, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। हमारा तीसरा प्रश्न है, ट्रैफिक सिग्नल पर महिला प्रतीकों का उपयोग करने वाला पहला भारतीय शहर कौन सा है? ऑप्शन है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, अहमदाबाद। ठीक है दोस्तों, इसका सही जवाब है मुंबई। चलिए आगे देखते हैं। जैसा कि महाराष्ट्र की राजधानी क्या है? मुंबई। भाषा बोली जाती है मराठी। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी और गठन 1 मई 1960 में हुआ था। ठीक है, इसी दिन गुजरात का भी गठन हुआ था। ठीक है दोस्तों, ये चीज़ें आपको याद रखनी है। अगर हम महाराष्ट्र की बात करें तो महाराष्ट्र में जिले हैं 26, विधानसभा की 288 सीटें हैं, विधान परिषद की 78 सीटें हैं। ठीक है दोस्तों, राज्यसभा की 19 सीटें हैं और लोकसभा की 48 सीटें हैं। ठीक है, चलिए अगर हम महाराष्ट्र में ही देखें तो अजंता और एलोरा की गुफाएं हैं, जिसे यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत धरोहर भी माना गया है। यहाँ पर तडोबा टाइगर रिजर्व है। ठीक है दोस्तों, पूना, पुणे, जिसे ऑक्सफोर्ड ऑफ ईस्ट भी कहा जाता है। दूसरा, नासिक शहर को वाइन कैपिटल ऑफ इंडिया भी कहा जाता है। ठीक है दोस्तों, अब हम देखते हैं पहला मुंबई एक ऐसा पहला शहर बन गया है जहां महिलाओं को जो भी ट्रैफिक सिग्नल है वहां पर फ्रॉक पहने हुए, जैसे आप देख रहे हैं ये फ्रॉक फ्रॉक पहनी हुई महिलाओं का चित्रण किया गया है। ठीक है, मुंबई भारत का पहला शहर बन गया है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं अपने अगले प्रश्न की तरफ।
विश्व जैव ईंधन दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है आपके पास 8 अगस्त, 9 अगस्त, 15 अगस्त या 10 अगस्त। इसका सही जवाब है 10 अगस्त, यानी ऑप्शन डी सही है। चलिए आगे देखते हैं। जैव ईंधन के क्षेत्र में सरकार द्वारा किए गए विभिन्न प्रयासों के उजागर करने के लिए हर वर्ष 10 अगस्त को विश्व जैव ईंधन दिवस मनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये किसके जिम्मे आता है? पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्रालय 2015 से विश्व जैव ईंधन दिवस मना रहा है। इस दिन सर रूफोल्ड डीजल, जो आप चित्र देख रहे हैं, सर रूफोल्ड डीजल द्वारा किए गए अनुसंधान प्रयोगों को भी सम्मान प्रदान करता है। इन्होंने अठारह सौ तिरानवे में मूंगफली के तेल से इंजन को चलाया था। ठीक है दोस्तों, जैव ईंधन के तीन प्रमुख क्षेत्र हैं, इथेनॉल, जैव डीजल और बायोगैस। ठीक है दोस्तों, ये तीन चीजें याद रखना। जैव ईंधन के तीन प्रमुख क्षेत्र हैं, इथेनॉल, जैव डीजल एवं बायोगैस। तो हमारे पेट्रोलियम मंत्री कौन है? श्री धर्मेंद्र प्रधान। ठीक है दोस्तों, ध्यान रखना कौन है? श्री धर्मेंद्र प्रधान। और यह आत्मनिर्भर, इस बार आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत इसका वेबिनार किया गया है। ठीक है दोस्तों, अगला प्रश्न देखते हैं। हाल में ही यूनेस्को ने सुनामी रेडी के रूप में किस राज्य को मान्यता दी है, यानी सुनामी के लिए तैयार हो? ओडिशा, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। दोस्तों इसका सही जवाब है ओडिशा। ठीक है दोस्तों, चलिए देखते हैं उड़ीसा। देखिए जैसे कि लिखा हुआ है, उड़ीसा पहला, भारत का पहला राज्य है जिसके दो समुद्रीय गांव को सुनामी रेडी, सुनामी रेडी के रूप में घोषित किया गया है। वो कौन-कौन से हैं? आ, वेंकटपुरा और नोरल नोलिया शाही। वेंकटपुरा और नोलिया शाही गांव जो हैं, इनको यह मान्यता दी गई है। ठीक है दोस्तों, हिंद महासागर क्षेत्र में यह सम्मान पाने वाला पहला देश भारत बन गया है। ठीक है दोस्तों, वर्ल्ड हेरिटेज सिटी का टैग, इसी के साथ मैं बता रहा हूं आपको दोस्तों, वर्ल्ड हेरिटेज सिटी का टैग पाने वाला अहमदाबाद भारत का पहला शहर बन गया है। ठीक है दोस्तों, अगर हम बात करें उड़ीसा की, तो उड़ीसा की राजधानी है भुवनेश्वर।
राज्यपाल है गणेशी लाल, सीएम है नवीन पटनायक। इसका गठन हुआ था एक अप्रैल 1936 को, जिसे उत्कला दिवस के रूप में मनाते हैं। अगर हम यहाँ डिस्ट्रिक्ट की बात करें तो यहाँ डिस्ट्रिक्ट कितने हैं? तीस विधानसभा की एक सौ सैंतालीस सीटें हैं, लोकसभा की 21 सीटें हैं, राज्यसभा की 10 सीटें हैं। ठीक है, और यहाँ बोली बोली जाती है ओडिया। दोस्तों, उड़ीसा के बारे में एक और खास जानकारी, संबलपुर के पास स्थित हीराकुंड बांध विश्व का सबसे लंबा मिट्टी का बांध है। ठीक है दोस्तों, आई होप आपको ये सारी जानकारियाँ पसंद आई हैं। अगर पसंद आई हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और इसे लाइक कीजिए। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।